हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study session with HM में। तो फ्रेंड्स, आज हम rbse class 10th sanskrit Spandana के चैप्टर नंबर 13 के भाग 2 को स्टार्ट करेंगे और आज के हम अध्याय नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। महाराणा प्रतापस्य छत्रपति शिवाजी महाराजस्य च अनन्तरं महाराजः सूरजमल्लः एव सः वीरः यः उत्साह साहस चातुरी दृढ़ता बलेन मुगल साम्राज्यस्य ऊपरि प्रत्यक्षं प्रहारम् अकरोत्। यानी महाराणा प्रताप छत्रपति शिवाजी महाराज च अनंतरम इसके बाद महाराज सूरजमल्लः स वीर, महाराज एव सह वीरः, इनके जैसा वीर उत्साह, जिसने उत्साह साहस और चतुराई के साथ दृढ़ता पूर्वक मुगल साम्राज्य के ऊपर प्रत्यक्ष प्रहार किया, है ना। ये लिखा हुआ है महाराणा, महाराणा प्रताप और शिवाजी महाराज के बाद महाराज सूरजमल ही वह वीर था जिसने उत्साह साहस चतुराई और दृढ़ता आदि के बल से मुगल साम्राज्य के ऊपर प्रत्यक्ष प्रहार किया। ठीक है, तत्समक्षम मुगलानाम अहंकारस्य नैकवारं पराजय, पराजय अभवत्। यानी उनके समक्ष मुगलों के अहंकार की अनेक बार पराजय हुई। यानी तत्समक्षम यानी सह समक्षम यानी महाराज, ये जो महाराज सूरजमल हैं इनके समक्ष मुगल, मुगलों की अहंकार की अनेक बार यानी अनेक बार पराजय हुई। मीर बख्शी सलावत खान सदृशः शासको अपि तेन सह संधि, संधिं करोति यद अद्यारभ्य अहं पीपल वृक्ष छेदनम, क्या लिख रखा है, पीपल वृक्ष छेदनम गोहननम मंदिरादि विध्वंसनम च नैव करिष्यामि। यानी कि मीर बख्शी, है ना, लिख रखा है मीर बख्शी सलावत खान के शासन समान शासक भी उसके साथ संधि करता है कि आज से मैं पीपल के पेड़ों को काटने, गाय मारने और मंदिरों को नष्ट करने का काम नहीं करूंगा। यानी मीर बख्शी सलावत खान जैसे सदृश यानी उनके समान शासकों ने भी उनके साथ संधि करी, किनके साथ, महाराज सूरजमल के साथ संधि करी। और संधि में उन मुसलमानों ने कहा कि हम पीपल वृक्ष को नहीं काटेंगे, गायों की हत्या नहीं करेंगे और मंदिरों को नहीं तोड़ेंगे और नहीं करिष्यामि। ठीक है, इदम सूरजमल्लस्य प्रभाव प्रभावशालीताया एकम निदर्शनम, यानी यह सूरजमल के प्रभावशीलता का उदाहरण है।
तदानीन्तनः न कोऽपि भारतीय शासकः मल्लेन तुल्ये दृश्यते दृश्यते, यानी कि उस समय का कोई भी भारतीय शासक उस योद्धा के समान दिखाई नहीं देता था। उस समय के जितने भी शासक थे वो महाराज सूरजमल की तुल्य नहीं दिखते थे, उनके जैसे नहीं दिखते थे। उनकी जो व्यक्तित्व था, उनका जो सौंदर्य था, उनका जो प्रताप था, उनकी तरह कोई भी नहीं था। अष्टादश शब्दास्य प्रायशः सर्वे अपि इतिहासज्ञः वृत्तांत लेखक लेखाक्ष तम मुक्त कंठम प्रशंसन्ति। यानी समझने की कोशिश करिए, अष्टादश शब्दास्य है ना, शताब्द से, यानी कि 18वीं शताब्दी के प्राय सभी इतिहासकार और वृत्तांत लेखक मुक्त कंठ से प्रशंसा करते थे। मुक्त कंठ से यानी खुले कंठ से प्रशंसा करते थे, प्रशंसा करते थे सूरजमल की, महाराज सूरजमल की प्रशंसा करते थे। ये हुआ अपना चौथा पैराग्राफ। आगे बढ़ते हैं पांचवें पैराग्राफ पे। जाट जातौ सूरजमल्लः तदेव स्थानं दत्ते यत् खलु स्थानं विदेशीयेषु प्लेटो, नेपोलियन, लूथर इत्यादीनाम इत्यादीनामस्ति। यानी कि ध्यान से समझिए इस लाइन को, जाट जातौ यानी जाट जाति में सूरजमल ने सूरजमल ने वही तदेव यानी वही स्थान ग्रहण किया जो स्थान यत् खलु स्थानाम विदेश विदेशी येषु यानी जो विदेश में प्लेटो, नेपोलियन, लूथर इत्यादि नामास्ति यानी इनका नाम है। मतलब इस इस पंक्ति का, इस लाइन का क्या मतलब है? इस लाइन का मतलब है कि जाट जाति में सूरजमल ने वही स्थान बनाया जो स्थान निश्चित ही विदेशियों में प्लेटो, नेपोलियन, लूथर इत्यादि का है। कश्चिदेकः लेखकस्तु तम जाट प्लेटो इति विरुदेन भूषितवानेव, यानी कि कोई एक लेखक ने तो उसको जाट प्लेटो की विरुद्ध से विभूषित किया है, यानी जाट प्लेटो के नाम से भी उनको सम्मानित किया है। किसी एक लेखक ने, लेखक का वर्णन नहीं किया है। कश्चित एक लेखकस्तु यानी किसी एक लेखक ने लिखा है। हिंदू इतिहासज्ञाः तम अठारहवीं शताब्दी से अठारहवीं शताब्दस्य कनिष्कः इति मुस्लिमाश्च तम अंतिम प्रतापी हिंदू नरेशः इति घोषितवन्तः। यानी हिंदू इतिहासज्ञों ने हिंदू इतिहासज्ञों ने 18वीं शताब्दी का कनिष्क, मुसलमानों ने उसको अंतिम प्रतापी हिंदू नरेश ऐसा घोषित किया। ठीक है, कनिष्क हिंदू इतिहासज्ञों ने तो 18वीं शताब्दी का कनिष्क कह के संबोधित किया है ना, मुस्लिमों ने अंतिम प्रतापी हिंदू राजा के नाम से घोषित करा। ठीक है, औपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा रहितोऽपि सूरजमल्लः वस्तुतः समकालीनेषु वीरेषु भीमः, नीतिज्ञेषु कृष्णः, अर्थशास्त्रज्ञेषु च कौटिल्यः आसीत् इति मन्यते। यानी औपचारिक शिक्षा रहित भी, यानी औपचारिक शिक्षा नहीं ली थी इन्होंने, जो हमारे महाराज सूरजमल थे उन, उन्होंने औपचारिक शिक्षा ग्रहण नहीं करी थी, यानी जो उनकी औपचारिक शिक्षा थी जो एक बालक को अवश्य होती है अपनी बुद्धि को विकसित करने के लिए, अपने व्यवहार को विकसित करने के लिए, वो उन्होंने नहीं ली थी। फिर भी, फिर भी सूरजमल्ल वस्तुतः समकालीनेषु, यानी अपने काल के, अपने समय के वीरों में से वीरेषु भीमा, वीरों, वीरों में से भीम के समान थे। भीम जानते हो ना, महाभारत के भीम। नीतिज्ञेषु नीति में कृष्ण के समान थे, कृष्ण भगवान के समान थे। अर्थशास्त्रज्ञेषु अर्थशास्त्र में, में कौटिल्य के समान थे, आसित इति मानते, ऐसा माना जाता है। सैयद गुलाम अली नकवी सुवे इमादुसादात, अब जब समझिए यहाँ पर इमादुसादात ये जो है सैयद गुलाम अली खान का एक ग्रंथ है। इत्याख्य ग्रंथे लिखती यत राजनीते राजस्वरस्य नागरिक न्यायस्य च प्रबंध नैपुण्ये आसफ जहां बहादुर निजामं विहाय हिंदुस्ताने तत्समये। नेको अपि कश्चित् तत्तुल्य आसीत्। यानी यहाँ लिख रखा है, ऐसा माना जाता है सैयद गुलाम अली नकवी अपने इमादुसाद नामक के ग्रंथ में लिखता है कि राजनीतिक राजस्व का, नागरिक न्याय का और प्रबंधन की निपुणता में आसफ जहां बहादुर निजाम के अलावा हिंदुस्तान में उस समय एक भी कोई भी उसके समान नहीं था। यानी सिर्फ बहादुर आसफ शाह बहादुर निजाम, यहाँ पर आपको अंडरलाइन करना चाहूंगा, सैयद गुलाम अली अपने ग्रंथ में क्या लिखते हैं, लिखते हैं कि इन सभी विषयों राजनीति, राजस्व से नागरिक प्रबंध में निपुण आसफ जहां बहादुर निजाम के अलावा हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान में उस समय तत्समय नेको अपि कचित तह तुल्य आसित, उसके समान कोई भी तुल्य नहीं था, सिर्फ इसके अलावा आसफ जहां बहादुर निजाम ये तुल्य था, इसके अलावा कोई भी तुल्य नहीं था। किसमें? इन विषयों में, राजनीति में, राजस्व से, नागरिक न्याय से और प्रबंध नैपुण्य आसफ, है ना, नैपुण्य यानी निपुण होता है, ठीक है, ये था। अब अपना लास्ट गद्यांश है छठा, इणा न देणी आपणी इति मातृशिक्षां पालयन् धर्मयाद हि युद्धात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते इति गीतोपदेशं च परिपालयन् राष्ट्र धर्म रक्षाण, क्या लिख रखा है, राष्ट्र राष्ट्र धर्म रक्षणाय प्राणान पणि कृते अपि युध्यमानः 25 दिसंबर 1763 ईस्वी इति दिवसे रणे चाभिमुखः हतः। यानी कि इणा न देनी आपनी, यानी इणा यानी अपनी मातृभूमि नहीं देनी चाहिए। इस माँ की शिक्षा का पालन करते हुए धर्म युद्ध से बढ़कर क्षत्रिय के लिए और कुछ नहीं है। इस गीता के उपदेश का पालन करते हुए राष्ट्र धर्म की रक्षा के लिए प्राणों की बाजी लगाकर भी युद्धरत 25 दिसंबर 1763 ईस्वी के दिन युद्ध में सामना करते हुए मारा गए। कौन? हमारे महाराज सूरजमल्ल। प्रताप ईव, शिवाजी ईव, बंदा बैरागी ईव, गुरु गोविंद सिंह ईव च महाराज से सूरजमल्ल सूरजमल्ल से परम प्रभाव अद्यापि इतिहासे गूंजती एव। यानी जिस प्रकार से प्रताप, शिवाजी, बंदा बैरागी, गुरु गोविंद सिंह, इनका इतिहास में प्रभाव गूंजता है, उसी प्रकार महाराज सूरजमल का भी इतिहास में एक अनंत प्रभाव सा गूंज रहा है। ठीक है, ये गूंजता है किसकी समान? प्रताप, जैसा कि प्रताप, शिवाजी, बैरागी और गुरु गोविंद सिंह का घूमता है। ठीक है, ये तो वही अपना चैप्टर पूरा कंप्लीट। अगले वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि इसके क्वेश्चन आंसर्स भी करें। यदि आपके अधिक से अधिक कमेंट आए तो मैं जरूर इस पर इसके क्वेश्चन आंसर्स भी लाऊंगा। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद एंड गॉड ब्लेस you.